कि हम जो क्लास देते हैं उसमें पहले हम पास दिन का डेमो देते हैं अमर्शिक जी आप आपका कोचिंग सेंटर दिली में था तो आप यहां राजस्थान में किस तरह से एक राजधानी छोड़ करके स्टेट के राजधानी में सबसे पहले तो मैं आपका बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने हमें यह उसर परदान किया राजस्थान में आने के कई कारण है पहला कारण तो यह रहा कि राजस्थान में हमने काफी समय तक पढ़ाया भी और जो हमारा में जो देश है वो जो ग्रामीड परिछेत्र के बच्चे हैं और राजस्थान के सेना में भी काभी बच्चे हैं, पुलिस में भी बच्चे जाते हैं, और जो प्रदेश अस्तर की जो परिक्षाए होती हैं, उसमें भी बच्चे भागीता लेते हैं, तो सुरू से हमारा एक उदेश था की जो ग्रामीड परिछेतर के बच्चे हैं, उन्ह क्यों ना हम ही महां तक पहुँचे और जो गुडवत्ता पूर्ड सिक्षा है उसको बच्चों को प्रदान किया जाए और वो बहुत ही कम फीस पर दिया जाए हमारी पूरी टीम जो की अभी बहुत जल्दी ही हमने पिछले साल कोचिंग शुरू किया था पांच जुन 2018 को हमारी कोचिंग शुरू हुई थी और अभी हमारे पास गुडवत्ता सिच्छा देने की वज़े से ही लगभग साड़े चार हजार के करीब में बच्चे हो गए दिल्ली और जैपूर से मिला करके नहीं अभी तो दिल्ली में हमारा जो बैच है वो अभी सात को आने वाला है और उसी की सारी तैयारियां ये चल रही है और अभी तक हमारे पास लगभग साड़े तीन सो से जादा बच्चों के यहां पर आकर उन्होंने इंक्वाइरी वगएरे ले रखी है अमर सिंधी एक बात बताईए कि आप इस कोचिंग सेंटर के अंदर किन-कि नोकरियों के लिए तैयारी कर बाते हैं? इसमें थोड़े से गाइडलाइन की जरूरत होती है और अच्छे माटीरियल और मतला आपने हर वर्क के जो स्टूडेंट एचात रहे हैं उनकी स्वीदा के लिए हर विशे की आप यहां पर करवा रहे है हर विशे की करवा रहे है और हमारा में इस्पेसलाइजेशन तो र जी है जो जोगर्फी पढ़ाएंगे सुसान जी है जो साइंस पढ़ाएंगे मैं खुद भारत का समिधान और राजवेवस्ता और प्लस कानून भी पढ़ाता हूं बाइप्रोफेशन में वकील भी हो और मेरा 2004 से प्रेक्टिस भी चल रहा है पढ़ाने का मुझे सुरू से बहुत सौग था इनफेक्ट मैं अपने स्कूल लाइफ से लेकर और इनवर्स्टि लाइफ तक टीचर के जाने के बार मैं क्लास में खुद पढ़ाता है अभी तक आपने कहा कि दिल्ली में आपके पास साड़े चार अजार बच्चे हैं मलत साल के अंदर साड़े चार अज करें वहाँ पर स्कूल इसर यह रहा से लेक्ट परन उर अपने जिश्याइकர ऑपप Sex' किस तरीके से अरुट oogle आप दिज्वूवत उटम आपने आपके अपके 80 पर से लेक्ट में लेकिन अभी आपने आपने Partner में जैसे खोला है तो राजस्तान में जो चातूं के अभीभावक हैं तो आपकी ऐसी क्या खाश्यत हैं कि वो उन खाश्यतों को देक करके आपके बच्चों को आपके पास बेजें इस पर हम दो पॉंट भेव से बात कर सकते हैं एक तो यह है कि अगर हम चात्रों के हिसाब से देखें, तो जो बच्चे पढ़ना चाहते हैं, और जिनको वाकई में गवर्मेंट सर्वेंट बनाना चाहते हैं, जो बनना चाहते हैं, तो अभिभावक के दृष्टिकोंड से अगर हम देखें, तो दिल्ली की जो गुडवत्तापुड सिक्षा है, व तो बननाफे हम देखें, तो गुडवत्तापुड सिक्षा दिजा रही है, सबसे बड़ी बात होती है, कि जो विशह आपको पढ़ाया जा रहा है, उस विशह में आपकी नॉलिज कैसी हो रही है, जो पढ़ाया जा रहा है, वो परिक्षा के लिए कितना तरक पूंड और और जो पढ़ाया जा रहा उससे पुराने वर्स के परिक्षाओं के प्रशन आप से हल हो पा रहे हैं या नहीं, यह सबसे महत्वपूर्ण होता है. आप बच्चों का बीच-बीच में टेस्ट भी लेते हैं एक तरह से जैसे उनको प्रेक्टिकल कम्पिटिशन करवाना? में एक घंटे बीस मिनट पढ़ाते हैं, जो दस मिनट हमारे पास बचता है, उसमें हम पढ़ाये हुए टॉपिक पर ही दस multiple choice questions देते हैं, वो questions बच्चे को out of box नहीं होता है, जो टीचर ने पढ़ाया उसी पर दस question होता है, अक्सर हमारे पास ऐसा होता था कि हम लोग topic पढ questions बच्चे जब करते हैं, तो उनको लगता है कि जो उन्होंने पढ़ा, ये इतना तरक संगत है, और साथ ही साथ में वो परिक्षा के उपयोगी प्रशन भी होते हैं, तो उस हिसाब से अगर हम देखेंगे, तो वो एक तरीके से उन्होंने topic भी पढ़ लिया, बैठे- हमारे जो प्रशन होते हैं, वो आल ओबर इंडिया के जितने भी परिक्षाएं होती हैं, कुछ उनके प्रशन होते हैं, कुछ हमारे द्वारा बनाए गए प्रशन होते हैं, और कुछ प्रशन ऐसे होते हैं, जो हम काफी कठीन बनाते हैं, ताकि बच्चों को आगे भी एक स प्रश्ण के बिल्कुल नहीं होगा कुछ प्रश्ण होगे जो हो सकते हैं और कुछ प्रश्ण ऐसे होते हैं कि जिन पर बच्चे को बहुत ही ज्यादा टेक्निकल माइंड अपलाई करना पड़ता है आपने इस बात पड़ा जो आपका इस लेवल का जो स्टेंडर का जो आपका कोचिंग है क्या वो हर बच्चा आफोर्ड कर सकता है तो आपने फीस का क्या स्ट्रक्शर रखावा है आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया है और मैं तो इस बात में खुद कहना चाहता हूँ, जैसे काफी जगह पर हमने दूसरी कोचिकों में भी पढ़ाया है, और उनके हम जब जाते थे तो वो हमें 5,000 रुपए से लेकर 10,000 रुपए घंटे तक का पेमेंट करते थे, यहां यही चीज जो हम दूसरों को दे रहे हैं, अगर हम खुद पढ़ाएं, हमारे जो साथी अध्यापक है वो पढ़ाएं, और हम एक बहुत कम फीस पर, जो गुडवत्ता हम बड़ी कोचिंगों को दे रहे हैं, जो कॉर्पोरेट बना लिया है, या जो उसको बिजनेस जैसा क करा रहे हैं, तो उसको हम बहुत कम फीस पर कर सकते हैं, हमारे हाँ प्रोड़क्ट के हिसाब से फीस हमने रिसाइड किये, जैसे हमारा जो आईएस और पीस के जो क्लासेस के हैं, उनमें हमने मात्र 65,000 रुपे के आसपास हमारी फीस है, और अगर बच्चे का सेलेक्शन हो जाता है, तो उसमें हम 25% उसे आफ भी कर रहे हैं, इसके अलावा हमारे कुछ ऐसे कोर्से से, जैसे एक जो हमारा सबसे सफल कोर्स रहा है, GS Special का, आप कहीं कुछ भी पढ़ते हो, मैस पढ़ते हो, कहीं इंगलिस पढ़ते हो, रिजनिंग पढ़ते हो, लेकिन हमारा GS Special का ए उसके लिए आपको कहीं जाने की जरुवत नहीं पढ़ेगी, और वो मात्र 7500 रुपए हैं, जिसमें 18% हम GST भी देते हैं, यानि अगर देखा जाए तो उस कोर्स की फीस जो है, वो 5000 के आसपास आएगी, और एक जो पेपर हम पढ़ाएंगे, उसमें 5 पेपर हैं, जिसमें भारत का समिधान है, इतिहास है, भूगोल है, अर्थ विवस्ता है, और आपका विज्ञान और तक्निकी है, एक सब्जेक पर हजार रुपए पढ़ रहा है, अगर इस हिसाब से देखें, तो ये कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक समाज के प्रति हमारा जो करतब था, उतरदा इस पर भी बहन करने है, आपने ये बताया कि 5000 में एक आप GST स्कोर्स करवा देते हैं, 7000 में GST माइनस होती है, आपको 5 ही मिलते हैं, तो इसका टाइमिंग क्या होता है, मतलब कितने टाइम में बंदा बच्चा स्कोर्स को कर सकता है, वैसे तो हमारे डेस्ट से 5-6 महीने ब करा देंगे, लेकिन ये 7 महीने तक चला जाता है, क्योंकि उसमें कुछ जो छुटियां होती है, होली, दिपावली, दसहरा, इसको भी अगर हम इंक्लूट कर लें, तो वो लगवग महीने बरका टाइमिंगा, 7 महीने में तो 7000 रुपे बहुत कम है, अब ये तो अगर हम आ ही तो होता है, समाज के प्रती, तो समाजिक सुरोकार निभाने के लिए, आप किस तरह के बच्चों को छूट देते हैं? और उससे जो है, उनका जीवनियापन भी चलता था और वो शिक्षा भी गरहण करते थे, लेकिन आज समय बहुत बदल चुका है, आज हर चीज कामर्सलाइजेशन हो गया है, अगर हम एक ब्रोशर भी देते हैं बच्चों को, तो वो भी 7 रुपए का पड़ता है, इसके अ और को पेमिंट नहीं करना होता है, इस नाते यह हमारे बैलेंस में आ जाता है, दूसरी चीज जो आपने पूछा कि हमारा समाजिक सरोकारिता क्या है, तो सबसे बड़ी सरोकारिता तो यही है, कि हम राष्टर निर्मार में जिन अधिकारियों को बना रहे हैं, चाहे वो से प्रेंट लाइन कोचिंग सेंटर जो है, यह पहले से भी कटिबत रही है, कि जितने भी हमारे सेना के जवान है, अगर उनका युद्ध के दोरान या सांती समय में भी अगर वो सांती वेवस्था बहाली के दोरान उनको कोई इंजरी हो जाती है, यानि वो अपना जो उनका लाइबली हुड है, वो चलाने में अगर उनको दिक्कत हो रही है, इसके अलावा अगर वो मार्टियर्स है, या उनकी मृत्यू हो जाती है, जैसे पुल्वामा कांड हो गया, या भी हमारे जो नक्सली एरियाज में हो जाते हैं, तो ऐसे बच्चों के लिए हमने जो है फी मैं आपको इसमें एक और बात बताना चाहूंगा, कि हम जो क्लास देते हैं, उसमें पहले हम पांच दिन का डेमो देते हैं, डेमो का मतलब होता है कि बच्चा आए, फ्री आफ कोस्ट बैठे, जो भी प्रश्न जहां से भी वो पूछ सकता है, पूछे, और अगर पांच द पारें, तो हमारे हाँ ये सुभिधा भी है कि बच्चा जब चाहे, वो जितना भी पढ़ चुका है, उस फीज को डिड़क्ट कराके अपनी फीज वापस ले जा सकता है, लेकिन मैं आपको बताओ, आज तक ऐसा इंसिडेंट नहीं हुआ, हमारे साड़े चार हजार में, आज तक किसी बच्चे ने फीज वापस नहीं लिए, तो आप थे, अमर सिंग जी, आपका दिल्ली में, फ्रेंट लाइन कोचिंग सेंटर के नाम से इंस्टिटूट है, और अब आपने यहां ग्रामिन बच्चों के लिए, उनको स्वीधाई देने के लिए, जैपुर हम नीचे description के अंदर देंगे, इनका संपरक नमर भी देंगे, यदि आपको IAS, RAS इस तरह की या किसी भी नोकरी की coaching लेनी हो, आप तयारी कर रहे हैं, तो आप इनसे संपरक कर सकते हैं, और इन्होंने जो एक सबसे बड़ी बात बताई, इनका जो GS, इनका जो subject है, या इनक समाजिक सरोकार भी निभाते हैं, यदि आप किसी विद्वा या सहीद के पूत्र हैं, तो आपको यहां की जो समाजिक सरोकाराओं के प्रतिबद दता के प्रति इन जो छूट देते हैं, वो भी आपको मिलेगी, तो बने रही हमारे साथ, हम फिर अगले वीडियो के अंदर बताएंगे कि फरन्ट लाइन में किस तरह की पढ़ाई होती है, इनके दिल्ली सेंटर में क्या होता है, इनके कलासों के बारे में भी इनके जो टीचर्स पढ़ाते हैं, उनका डेमू भी आपको हम दिखाएंगे, धन्यवाद